सो गाइस, बात करेंगे यहाँ पे डिफ़ॉल्ट सिम सेटिंग्स के बारे में कि कैसे आप लोग अपने फ़ोन में डिफ़ॉल्ट सिम सेटिंग्स को सेटअप करेंगे, ठीक है ना। इंटरनेट हो या फिर कॉलिंग हो, कैसे सेटअप करेंगे इस वीडियो में आप लोग को बताएंगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो यहाँ पे हम ओपन करते हैं फ़ोन में सेटिंग्स। उसके बाद आप जैसे कि हम जो फ़ोन यूज़ करें सैमसंग का फ़ोन है, इसमें कनेक्शन सेटिंग मिल रहा है। आप लोग को सिंपली सिम कार्ड की सेटिंग पे चले जाना है। नेटवर्क एंड इंटरनेट लिखा होगा, जो भी हो आप लोग को चले जाना है। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे सिम कार्ड मैनेजर पे, ठीक है। सिम कार्ड मैनेजर पे हमने क्लिक किया, इस टाइप का आप लोग को इंटरफेस देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे देखिए प्रीपेड सिम कार्ड में आप लोग को डिफ़ॉल्ट सिम की सेटिंग मिल जाएगी, कॉलिंग हो या फिर टेक्स्ट मैसेज हो। अब देखिए यहाँ पे हम सिर्फ एक ही सिम कार्ड यूज़ कर रहे तो ये सब फीचर बंद है। बंद क्यों है? अब एक ही सिम कार्ड यूज़ करें तो बाय डिफ़ॉल्ट कॉल हो या फिर इंटरनेट हो, एक ही सिम कार्ड से यूज़ होगा, जाहिर सी बात है। बट अगर आप लोग दो सिम कार्ड यूज़ करें तो यहाँ पे आप लोग कॉल्स पे हो, टेक्स्ट मैसेज हो या फिर इंटरनेट हो, आप लोग यहाँ पे मैनुअल तरीके से सेटअप कर सकते कि भाई इस सिम कार्ड से ही इंटरनेट चलना चाहिए, इस सिम कार्ड से ही मैसेज जाना चाहिए, इस सिम कार्ड से ही कॉल होना चाहिए। तो वो सेटअप भी आप लोग कर सकते हैं अगर आप लोग दो सिम कार्ड यूज़ करें। अगर एक सिम कार्ड यूज़ करें ये सब सेटअप करने की आप लोग को ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से आप लोग डिफ़ॉल्ट सिम सेटिंग्स को कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.